आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। इससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। Rahul Gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल हो गए Akhilesh Yadav, फिर एनडीए में शामिल हो गए चंद्रबाबू नायडू। लोकसभा चुनाव से पहले तमिलनाडु में बड़ा बीजेपी का कुनबा। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। Rahul Gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल हो गए Akhilesh Yadav. विवाद के बाद खुद अध्यक्ष ने भेजा न्योता। जी हाँ, Rahul Gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल हो गए Akhilesh Yadav. कांग्रेस अध्यक्ष ने भेजा न्योता। लोकसभा चुनाव 2024 कांग्रेस नेता Rahul Gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल हो गए समाजवादी पार्टी सपा प्रमुख Akhilesh Yadav अमेठी या रायबरेली में। पार्टी ने एक बयान जारी कर ये जानकारी दी है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने Rahul Gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल होने के लिए 16 फरवरी के उत्तर प्रदेश आगमन पर समाजवादी पार्टी प्रमुख Akhilesh Yadav को निमंत्रण पत्र भेजा था। खड़गे ने 16 फरवरी को चंदौली के सैयद रजा स्थित नेशनल इंटर कॉलेज में होने वाली जनसभा में शामिल होने के लिए Akhilesh Yadav को आमंत्रित किया। समाजवादी पार्टी ने मंगलवार को एक बयान जारी कर कहा, राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav को कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने से Rahul Gandhi की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल होने का निमंत्रण मिला है। बयान में कहा गया है, Akhilesh Yadav ने कांग्रेस को बधाई देते हुए निमंत्रण स्वीकार कर लिया और 16 फरवरी को उत्तर प्रदेश में प्रवेश करने के बाद अमेठी या रायबरेली में भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल होने पर सहमति व्यक्त की है। भारत जोड़ो न्याय यात्रा से क्या उम्मीद रखते हैं अखिलेश? जी हाँ, यादव ने कहा कि उम्मीद है कि ये भारत जोड़ो न्याय यात्रा उत्तर प्रदेश में प्रवेश कर पीड़ित के रणनीति से जुड़ेगा और हमारे सामाजिक न्याय और आपसी सद्भाव आंदोलन को और आगे बढ़ाएगी। भारत पीडीए की टीम और राजनीतिक जीत का नया इतिहास लिखेगी। Akhilesh Yadav ने हाल ही में कहा था कि उन्होंने कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा का निमंत्रण नहीं मिला है। उनके इस बयान के बाद कांग्रेस अध्यक्ष ने उन्हें न्योता भेजा है। भारत जोड़ो यात्रा को लेकर ब्लॉक सदस्य के बीच खराब बातों को खारिज करते हुए Akhilesh Yadav ने कहा, समस्या ये है कि कई बड़े कार्यक्रम होते हैं लेकिन हमें निमंत्रण नहीं मिलता। Rahul Gandhi के नेतृत्व वाले पैदल मार्च पर टिप्पणी करने के तुरंत बाद कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने कहा कि उत्तर प्रदेश में भारत जोड़ो न्याय यात्रा के विस्तृत मार्ग और कार्यक्रम तैयार किया जा रहा है और आने वाले दिनों में इसे अंतिम रूप दिया जाएगा। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर।
फिर एनडीए में शामिल हो गए चंद्रबाबू नायडू। आगामी लोकसभा चुनाव 2024 के लिए सभी दल ने अभी से पूरी तैयारी आरंभ कर दी है। चाहे विपक्षी दलों की इंडिया गठबंधन हो या फिर बीजेपी के नेतृत्व वाली एनडीए, सभी अधिक से अधिक दलों को अपने साथ लाने में जुटे हैं। इसी बीच सूत्रों के हवाले से खबर आई है कि आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू बीजेपी के साथ संपर्क में है। कहा जा रहा है कि बीजेपी एवं तेलुगु देशम पार्टी के एक बार फिर से साथ मिलकर चुनाव लड़ सकते हैं। जी हाँ, प्राप्त खबर के अनुसार दोनों पार्टियों के बीच सीट शेयरिंग भी चर्चा निरंतर जारी है। इसी के साथ बीजेपी पवन कल्याण की पार्टी जनसेना के साथ भी है। ऐसे में आंध्र प्रदेश में आगामी चुनाव रोचक हो सकते हैं। सूत्रों के अनुसार बीजेपी एवं तेलुगु देशम पार्टी एक साथ लोकसभा चुनाव के मैदान में उतर सकते हैं। जानकारी के अनुसार बीजेपी को आंध्र प्रदेश में छह या सात सीट मिल सकती है। वहीं फिल्म स्टार पवन कल्याण की पार्टी जनसेना को गठबंधन में दो सीटें दी जा सकती है। कहा जा रहा है कि जल्द ही चंद्रबाबू नायडू की एनडीए गठबंधन को वापसी और सीट शेयरिंग के फॉर्मूले का ऐलान हो सकता है। तेलुगु देशम पार्टी एनडीए गठबंधन के संस्थापकों में एक मानी जाती है। वर्ष 2014 में टीडीपी ने एनडीए में वापसी की थी तथा बीजेपी के साथ मिलकर लोकसभा चुनाव लड़ा था। हालांकि वर्ष 2018 आते आते दोनों दलों के रास्ते अलग हो गए। आंध्र प्रदेश को विशेष राज्य के दर्जा दिए जाने की मांग को लेकर चंद्रबाबू नायडू ने बीजेपी से नाता तोड़ लिया था। हालांकि पिछले दिनों नायडू ने गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की थी। इसके पश्चात से ही उनकी वापसी की अटकलें लगाई जा रही है। बढ़ते अगली खबर की ओर। लोकसभा चुनाव से पहले तमिलनाडु में बड़ा बीजेपी का कुनबा, पंद्रह पूर्व विधायक और एक पूर्व सांसद हुए शामिल। जी हाँ, लोकसभा चुनाव से पहले तमिलनाडु में बीजेपी के कुनबे में इजाफा हुआ है। पंद्रह पूर्व विधायक और एक पूर्व सांसद आज बीजेपी में शामिल। जी हाँ, केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर की मौजूदगी में आज सभी नेताओं ने बीजेपी ज्वाइन की है। इस दौरान उन्होंने सभी नेताओं का स्वागत करते हुए कहा कि विश्व की सबसे बड़ी पार्टी में आपका स्वागत है। इसके साथ ही उन्होंने विश्वास जताया है कि लोकसभा चुनाव में इस बार बीजेपी की 370 और एनडीए की 400 सीटें आएगी। वहीं विपक्षियों पर निशाना साधते हुए केंद्रीय मंत्री ने कहा कि जंतर मंतर पर बैठे नेता ड्रामा कर रहे हैं। इन पूर्व एमएलए एमपी ने ज्वाइन की बीजेपी। जी हाँ, बीजेपी में ज्वाइन करने वाले की लिस्ट सामने आई है। लिस्ट में पूर्व एडीएम के विधायक के Vadivel Challenger Duraisamy, PS Kandasamy, R Chinnasamy, पूर्व मंत्री Gomathi Srinivasan, VR Jayaraman, S M Vasan, PM Arul, S Gurunath, R Rajendra, Satvi Murugesan, A Rokini के तमिल लागन, ऐसे ही वेंकटचलम मुथुकृष्णन और पूर्व डीएम के सार्थक वी कुलिंदवलु के नाम शामिल है। जी हाँ, लोकसभा चुनाव से पहले दक्षिण में और मजबूती हुई है। बता दें कि लोकसभा चुनाव करीब आ रहे हैं, ऐसे में बड़ी संख्या में पूर्व विधायकों को और सांसदों का बीजेपी में शामिल होना दक्षिण में पार्टी के बढ़ती साख को दिखाता है। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने खुशी जाहिर कर लोकसभा चुनाव में बीजेपी की 370 जीतने का विश्वास जताया है। वहीं सभी नेताओं को उन्होंने पार्टी में शानदार स्वागत किया है। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराओगे आपका रूबरू। तब तक देखते रहिए एमएनएस न्यूज नेटवर्क, मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।